दोस्तों आज में आपको बताऊंगी हाई नेक के लिए आम होल और सोल्डर केतना ले है इसले वीडियो में आपको लो नेक के बारें बताया था सोल्डर आम होल कितना है आज के लिए हाई नेक के बारें बता रहे हैं सुरू करते हैं तो सबसे पहले हैं आप बैक साइड की ल तो मैं आपको लेंद 15 इंच में नवता रही है और आप अपना ब्लाउज के नुसार जो ही आपकी लेंद इसके अनुसार आप ले साथ आप आप अपना आपको 32 से स्टार्ट कर रही है जैसे कि आप 32 साइज का ब्लाउज बनाते हैं तो उसके लिए आप सोल्डर कितना नहीं काफी कॉमेंट रहते हैं तो मैं आज आपकी वह समस्य भी दूर करते हूं जाद तरह सोल्डर हमारे 14 इंच रहते हैं या 13 इंच रहते हैं जो के हम हाई नेट में बलाउज या कुर्ती में बनाते हैं तो मैं आपको विध इस्टिचिंग के मार्जन सहेती आपको बता रहे हु इसमें तो यह 32 सैज में कि विजब से फिर जमारे हैं जो कि हमारा हाफ इंज सोलडर में इस्टिचिंग चला जाएगा जो कि हम साइड में सिमन में इस्टिचिंग तुर आपको जू तैया रहेगा वहापका 6.5 पाइंच के असपास पास तैया उसके बाद आप आम हुल की लिए बताते हु पप्रतिए आम ईसके लिए यसा क्या कि आपको 6.5 इंच लेना है अगर आपको नवी सबना चीच जीचा जीचा शाहे जादा है तो अकसर एलेवन इंच या तेन इंच रहती है हमारी गुलाई तो मैं आपको एलेवन इंच के साब बता रही हो अगर आपको गुलाई ज्यादा है 12.5 तो ऑफसे उन चेक ले सकते हैं इसमी आपको 6.5 इंच ले रही तो हमारी तो उसे पर्फेक्ट नहीं आएगी अब जिसे आप 32 साइज के बनाते हैं तो हम 8 इंच लेते और 2 इंच अब एक्ष्टा मार्जन लेते हैं जो कि स्लाई पे लिए रहता है तुम्हें आपको एक्ष्टा मार्जन नहीं ले लिए इसमें आपको सैज के अनुसारी बता रहे हैं यह मैंने 32 साइज के साब से लिए 8 इंच लिए तो यह मैंने 32 साइज के आपको साब से यह ड्राफ्ट बता दिया है अब यह मैं आपको 34 का बताती है 34 के लिए आप 8.5 इंच लेना है चेस्ट और दो इंच आप एस्टा लेंगी जो कि आपको स्लाइब बाज़ा जाएगा और जो हमने आम होल लिए है वो आपको 7 इंच लेना है जो सोल्डर लिया है हमने वो सेम आपको 14 इंच रखना इसको हमको 34 साइज में ज़्यादा नहीं लेना है 32 साइज यहां पर आएगा आपको जो मुड़े के लाई है और 34 साइज का आपका यह पॉइंट है अब यह आपको 36 का बताते हैं उसके लिए आपको यह 9 इंच हमको तैयार में चाहिए तो 9 इंच पहमने लगा लेते हैं और जो हमने यह सोल्डर लिया है यह आप थोड़ा सा इसको टू सैंटेमेटर एश्टा लेगा जितना की जो स्लाइम आर्जन में चाहेगा उतना ही ए 32, 34, 36 यह 3 सैज के आपको इस तरीके से लेना है अभी मैं आपको 38 सैज का बताते हूँ उसके लिए सोल्डर आप 38 के लिए आप 8 इंच भी ले सकते हैं जो के 16 इंच रहेगा अगर आपको आप सोल्डर अपना साइज के अनुसार भी ले सकते हैं किसी का सोल्डर चैस्ट जाजा है लेकिन सोल्डर कम है तो उसके साब से आप 7.5 इंच भी ले सकते हैं मैं आपको विद मार्जन 8 इंच ले रही और यहाँ पर मैं 8 इंच लोगी जो कि इसके मुट्डी के गुलाई रहेगी तो अब इसको 9.5 इंच में तयार रखेंगे और यहाँ पर 1.5 इंच एस्टा ले लेते हैं तो आपके इस तरह से आएंगे अभी आपको 40 साइज के बताते हैं 40 साइज के लिए भी आपको सोल्डर 8 इंच रखना है इससे ज़्यादा नहीं लेना है मुट्डे आप एस्टा ले सकते हैं 8.5 इंच ले सकते हैं जो कि इंगो बरावर बैठेगा टैयर साइज 10 इंच आएगो यह आपके इस तरह से हैंगे अभी मैं आपको 42 का बताते हैं 42 साइज के लिए भी हमको सोल्डर 16 इंच लेना है दबल फोल्ड में 8 इंच लेना है और जो मुट्डे लेंगे वो हम 8.5 इंच रखना है चुकि हमने 40 साइज में रखा है सेम आप नहीं रखे अब यहां पर जाके इसको बढ़ा दें साइज 10.5 इंच आएगा 42 साइज के लिए अभी मैं आपको इसकी गुलाई बताते हूँ और जो हम यहां पर गुलाई रेंगी क्रॉस में वो भी बताते हूँ उसके लिए आप सभी में हाफ इंच आपको यह क्रॉस में मारजन देए जो के मारा इस तरह सुल्डर तक आएगा जो नेक रहता है मारा नेक तक इस तरह से रहेगा आपको ब क्रॉस गुलाई देने के लिए हम ज़िए 32 सैज लिया है 32 सैज के हम गुलाई देने और सेम, 34 साइज का भी, जो के हमने सोल्डर सेमी लिया है, उसके बाद जितनी भी आपके नीचे साइज बढ़ रहा है, आप उस हिसाप से इसकी गुलाई दें, अभी जिस हमारे मुट्डे चाहता है या पर, तो आप उस हिसाप से गुलाई दें, इसकी, जैसे आपके जो हमने मारजन दी है, सेम मारजन पर आप इसके गुलाई कर ले है, जो साइज हमनों पॉइंट दी है उसी इस पॉइंट पर तो आपकी गुलाई जो इस तरह से यह हमने बैक साइड के अनुसर बताया है जब आप फ्रेंट में कट करेंगे तो हर साइज में आप हाफ इंच एश्टर कटिंग दे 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 फ्रेंट में उपर से आप 1.5 चे आसप चेंट फाण के बेड़ि पूलाई बनातों लगा दो इस तरीके से आपको मुड़े का और सुल्डर का माप लेंगें तो indicates मुड़े नटाय पूंगे यू फरफट फिटिंग दूस्तों आज में आपको ठाव बेरिमागेनों आपको अलगिस droodk के और आम होल और सोल्डर कितना दोस्तों मुझे उम्मीर है कि हमारा वीडियो आपको प्रसंद आया हुआ वीडियो को सेयर करें लाइक करें चैनल सबस्क्राइब करें थेंक्यू झारे महीं हमारा करें चैनल सबस्क्राइब करें चैनल सोल्डर करें वीडियो ओकुष्राँब करें लाइक करें चैनल से करें शोस्तों प्रसंद लाइकारा वीडियो कि घós政PR झाल झाल झाल